तो यहाँ पर अगर आप पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर एक बेस्ट स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो और आप कॉन्फ्यूज हो चुके हो कि भाई कौन से स्मार्टफोन को परचेस किया जाए, तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे top five best powerful smartphone under twenty five thousand budget. तो जो जो फ़ोन मैं आपको बताऊंगा उन सारे फ़ोन्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डायरेक्ट आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके अमेजोन से इन फ़ोन को परचेस कर सकते हो। तो जो जो फ़ोन आपको मैं बताऊंगा एक से बढ़कर एक, सारे फ़ोन्स की प्रोसेसर अच्छा है, बहुत ही अच्छा है, कैमरा बहुत टॉप नॉच लेवल का है एंड परफॉर्मेंस आपको गेमिंग परफॉर्मेंस सब कुछ आपको अच्छा देखने को मिलेगा। और वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लेना, आपका भाई का ये छोटा रिक्वेस्ट है। तो चलिए देरी ना करते हुए इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर नंबर फाइव पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है वो Xiaomi की तरफ से। जी हाँ, Xiaomi 11 Lite NE 5G, ये एक बहुत ही ज़्यादा one of the best smartphone हो जाता है पच्चीस हज़ार प्राइस रेंज के अंदर। इसकी डिस्प्ले की बात करें तो 6.55 इंच का एक full H D plus O L E D dot display आपको देखने को मिल जाता है इस डिवाइस के अंदर। उसके साथ साथ भाई आपको 90 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर एंड 10 बिट का आपको डिस्प्ले देखने को मिलता है, तो कलर आपको 10 मिलियन प्लस देखने को मिलेंगे। इसकी डिज़ाइन की बात करें तो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की सपोर्ट देखने को मिलता है आपको इस डिवाइस के अंदर and side mounted fingerprint sensor आपको देखने को मिलता है। 6.81 mm का आपको थिकनेस देखने को मिलता है, तो काफ़ी ज़्यादा थिक डिवाइस आपको देखने को मिलता है। इस Xiaomi 11 Lite NE 5G device की भाई प्रोसेसर की बात करें, क्योंकि प्रोसेसर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो क्वालकॉम की तरफ से क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 778G एक 5G चिपसेट आपको देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। तो यहाँ पर बैटरी की बात करें तो बयालीस सौ पचास एम एच का आपको बैटरी देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। उसके साथ साथ 33 वाट का आपको इन बॉक्स चार्जर देखने को मिलता है, तो बैटरी आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है। कैमरा की बात करें Xiaomi 11 Lite NE 5G device की, तो 64 मेगापिक्सल का आपको मेन कैमरा देखने को मिलता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। उसके साथ साथ आपको सामने 20 मेगापिक्सल का यहाँ पर अच्छा सा सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। इसकी प्राइस की बात करें तो यहाँ पर six G B plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट आपको अमेजोन पे चौबीस हज़ार रुपये के अंदर मिल जाएगा। जी हाँ, अगर आप पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर खरीदना नहीं चाहते हो, आपका बजट यहाँ पर चौबीस हज़ार रुपया है, तो ये जो Xiaomi 11 Lite NE 5G device है आपके लिए बेस्ट फोन होने वाला है। तो इस फोन का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट आप ऑर्डर कर देना, आपको एकदम ओरिजिनल फोन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर नंबर फोर पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है वो है iQOO की तरफ से iQOO Z six Pro, one of the best smartphone है पच्चीस हज़ार प्राइस के अंदर। यहाँ पर आपको 6.44 इंच का full H D plus super AMOLED 90 hertz display देखने को मिलता है, तो आपको यहाँ पर डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी अच्छा मिलने वाला है इस iQOO Z six Pro five G device के अंदर।
डिज़ाइन की बात करें तो 1300 नीट्स का आपको पीक ब्राइटनेस देखने को मिलता है। तो बाहर पे जाके आप यूज़ करोगे तो ब्राइटनेस की कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा इस डिवाइस के अंदर। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। एंड यहाँ पर 8.5 mm का आपको थिकनेस देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर 199 ग्राम का आपको वेट देखने को मिलता है इस डिवाइस का। तो भाई यहाँ पर प्रोसेसर की बात करें तो वही same processor Qualcomm Snapdragon 778G 5G processor देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। भाई ये प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आप यहाँ पर गेमिंग वगैरह सब कुछ यहाँ पर अच्छे तरीके से कर पाओगे। तो यहाँ पर बैटरी की बात करें तो सैंतालीस सौ एम एच का आपको बैटरी देखने को मिलता है 66 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ। तो आपकी इस बैटरी को ये जो 66 वाट का फास्ट चार्जर है बहुत जल्दी चार्ज कर देगा। कैमरा की बात करें इस iQOO Z6 Pro device की तो 64 मेगापिक्सल का आपको मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड यहाँ पर 2 मेगापिक्सल का यहाँ पर नॉर्मल मैक्रो कैमरा एंड यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का यहाँ पर सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है इस iQOO Z6 Pro smartphone के अंदर, जो one of the best device हो जाता है पच्चीस हज़ार पर रेंज के अंदर। क्योंकि इसकी प्राइस की बात करें तो अमेजोन पे six G B plus one twenty G वाला वेरिएंट आपको पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाएगा। ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन इसका प्राइस है। तो इसका भी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके ये जो iQOO Z6 Pro device है इसको आप ऑर्डर कर सकते हो। तो यहाँ पर नंबर थ्री पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है वो वन प्लस की तरफ से है। जी हाँ, अगर आप वन प्लस जैसे इतना बड़ा ब्रांड का स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो तो ये जो OnePlus Nord CE two five G smartphone है आपके लिए एक बहुत अच्छा चॉइस हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर आपको सब कुछ टॉप नॉच लेवल का देखने को मिलता है। 6.43 इंच के एक full H D plus fluid AMOLED P three ninety hertz का आपको डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो 90 हर्ट्ज के साथ आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो भाई यहाँ पर वन प्लस का डिस्प्ले है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको display quality and contrast saturation वगैरह ब्राइटनेस वगैरह सब कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है, 3.5 mm का ऑडियो जैक देखने को मिलता है एंड यहाँ पर आपको 7.8 mm का थिकनेस देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। एंड यहाँ पर काफ़ी लाइट डिवाइस है, 173 ग्राम आपको वेट देखने को मिलता है इस डिवाइस का। प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 900 चिपसेट देखने को मिलता है, जो एक अच्छा खासा 5G चिपसेट हो जाता है। उसके बाद बैटरी की बात करें तो साढ़े चार हज़ार एम एच का आपको बैटरी देखने को मिलता है इस OnePlus Nord CE two five G device के अंदर। एंड यहाँ पर आपको 65 वाट का एक सुपर बॉक्स चार्जर देखने को मिलता है, तो आपकी जो इसका बैटरी है इसको बहुत फास्ट चार्ज ये कर देगा। कैमरे की बात करें तो यहाँ पर आपको चौंसठ मेगापिक्सल का मेन कैमरा, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड दो मेगापिक्सल का आपको नॉर्मल कैमरा देखने को मिलता है ये जो OnePlus Nord CE two five G smartphone है इस डिवाइस के अंदर।
और यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का यहाँ पर सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। अब दोस्तों हम लोग बात करें प्राइस की, तो इसका जो सिक्स जी बी एंड यहाँ पर वन ट्वेंटी एट जी वाला वेरिएंट है वो आपको चौबीस हज़ार रुपये के अंदर अमेजोन पे देखने को मिल जाएगा। तो इस डिवाइस का बेस्ट बाइंग लिंक, एकदम ओरिजिनल डिवाइस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सिंपल से आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक करके इस फ़ोन को ऑर्डर कर सकते हो, आपके घर में अमेजोन बहुत जल्दी ये डिवाइस डिलीवरी कर देगा। तो यहाँ पर दोस्तों देखो, अगर आप एक नॉन चाइनीज स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो तो ये जो सैमसंग का स्मार्टफोन है ये नंबर दो पे मैंने रखा है, क्योंकि यहाँ पर आपको सब कुछ टॉप नॉच लेवल का देखने को मिलता है। जी हाँ, Samsung Galaxy M53 5G ये अच्छा खासा स्मार्टफोन हो जाता है पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर। यहाँ पर आपको 6.7 इंच का एक full H D plus super AMOLED infinity display देखने को मिलता है। तो भाई यहाँ पर सैमसंग का डिस्प्ले है तो अच्छा खासा आपको डिस्प्ले क्वालिटी सब कुछ टॉप नॉच लेवल का देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको 120 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। डिज़ाइन की बात करें तो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर आपको देखने को मिलता है, 3.5 mm का आपको ऑडियो जैक देखने को मिलता है एंड यहाँ पर आपको 7.4 mm का थिकनेस देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। एंड 176 ग्राम का वेट है, तो काफ़ी भारी डिवाइस यहाँ पर नहीं है, नॉर्मल सा वेट आपको देखने को मिलता है। प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर मीडियाटेक की तरफ से मीडियाटेक डायमेंसिटी 900 का चिपसेट आपको देखने को मिलता है, जो एक 5G चिपसेट है। बैटरी की बात करें तो 5000 mAh का आपको बैटरी देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। एंड भाई फास्ट चार्जिंग आपका थोड़ा सा कम दिया है सैमसंग ने, 25 वाट का आपको फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है। कम से कम यहाँ पर अगर 33 वाट का होता तो और भी ज़्यादा भाई बहुत ज़्यादा बढ़िया होता, पर 25 वाट का आपको चार्जर देखने को मिलता है। कैमरा की बात करें भाई यहाँ पर 108 मेगापिक्सल, जी हाँ 108 मेगापिक्सल का आपको मेन कैमरा देखने को मिलता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो एंड 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। एंड यहाँ पर सेल्फी कैमरा की बात करें तो 32 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है Samsung Galaxy M53 5G device का। अब इसकी प्राइस की बात करें तो अमेजोन पे सिक्स जी बी एंड यहाँ पर वन ट्वेंटी एट जी वाला वेरिएंट आपको पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाएगा। एग्जैक्टली पच्चीस हज़ार रुपया प्राइस है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां पर जाके आप अमेजोन से ये जो Samsung Galaxy M53 5G device है इसको आप परचेस कर सकते हो, क्योंकि भाई सैमसंग का डिवाइस है, एकदम नॉन चाइनीज ब्रांड है, आपको वन you आई के साथ सैमसंग का एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। Camera quality, gaming experience, software experience सब कुछ आपको टॉप नॉच लेवल का एकदम हाई क्वालिटी का देखने को मिलेगा, क्योंकि भाई सैमसंग का फ़ोन की बात है तो अच्छा खासा आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप परचेस करना चाहते हो भाई तो मैंने जो बार बार आपको बोल दिया, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पर नंबर वन पे जो आपको स्मार्टफोन देखने को मिलता है, अभी के टाइम में स्मार्टफोन मार्केट में सबसे ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन है पच्चीस हज़ार प्राइस के अंदर। अगर आप एक रियलमी का अच्छा स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो तो ये जो Realme 9 Pro Plus 5G smartphone है आपके लिए अच्छा चॉइस होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको 6.4 इंच का full H D plus super AMOLED display देखने को मिलता है 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। तो डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है, जो दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है।
एंड 3.5 mm का आपको ऑडियो जैक देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। 7.99 mm का थिकनेस आपको देखने को मिलता है एंड 182 ग्राम का आपको वेट देखने को मिलता है इस Realme 9 Pro Plus device की। प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर आपको वही सेम प्रोसेसर MediaTek Dimensity 920, यहाँ पर थोड़ा सा पावरफुल है 900 से, तो MediaTek की तरफ से डायमेंसिटी 920 एक अच्छा 5G चिपसेट देखने को मिल जाता है इस डिवाइस के अंदर। भाई बैटरी की बात करें साढ़े चार हज़ार एम एच का आपको बैटरी देखने को मिलता है 60 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ, तो बैटरी परफॉर्मेंस को भी अच्छा आपको देखने को मिलता है इस डिवाइस के अंदर। इसकी कैमरा की बात करें, क्योंकि भाई कैमरा मेन है, तो 50 मेगापिक्सल का आपको मेन कैमरा और यहाँ पर 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का नॉर्मल कैमरा एंड यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है Realme 9 Pro Plus device के अंदर। तो यहाँ पर Realme UI 3.0 के साथ Android 12 के अंदर ये डिवाइस आपको देखने को मिलेगा। रैम एक्सपेंशन का फीचर आपको मिल जाएगा, आपके रैम को आप बढ़ा सकते हो। उसके साथ साथ यहाँ पर Realme के सारे फीचर्स आपको मिलेंगे। यहाँ पर आपको 60 वाट का चार्जर देखने को मिल जाता है, तो आपकी डिवाइस को एक घंटे के अंदर ये फुल्ली चार्ज कर देगा और साथ ही साथ आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर आपको देखने को मिलता है Realme 9 Pro Plus device के अंदर। तो यहाँ पर ये जो डिवाइस है आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाता है। तो इसका जो प्राइस है six G B plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट आपको अमेजोन पे पच्चीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये के अंदर देखने को मिलेगा। भाई आपका तीन सौ पचास रुपये एक्स्ट्रा है, तो अगर आप बेस्ट स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो तो ये जो Realme 9 Pro Plus 5G device है इसको आप परचेस कर सकते हो, क्योंकि भाई ऑलराउंडर फोन है, आप गेमिंग कर पाओगे, कैमरा खींच पाओगे, यानी फोटोज वगैरह क्लिक कर पाओगे, सारे चीज़ आप इसके अंदर कर पाओगे जो जो आपको चाहिए पच्चीस हज़ार के प्राइस रेंज के अंदर। तो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके आप परचेस कर सकते हो। क्योंकि भाई देखो Realme का स्मार्टफोन है तो Realme UI का एक्सपीरियंस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है एंड सारे चीज़ आपको टॉप नॉच लेवल का देखने को मिल जाता है ये जो Realme 9 Pro Plus device है इस डिवाइस के अंदर। तो आप इनमें से कौन सा डिवाइस परचेस करना चाहोगे वो मुझे कमेंट करके बताना, और वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना और आपके दोस्त के पास वीडियो ज़रूर से शेयर कर देना ताकि आपके दोस्त को भी पता चल जाए पच्चीस हज़ार रुपये के अंदर टॉप फाइव बेस्ट स्मार्टफोन कौन से हो जाते हैं। और आप और किसी प्राइस रेंज के अंदर स्मार्टफोन पर देखना चाहते हो टॉप फाइव तो वो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना। और भाई यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन आ रहा है उसको भी आप जरूर से ऑल पर सिलेक्ट कर लेना, क्योंकि फ्यूचर पे जो भी वीडियो आएगा हमारे यूट्यूब चैनल पे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों आज का वीडियो बस इतने ही। आपको वीडियो देखने के लिए यार बहुत बहुत ज़्यादा धन्यवाद।